अब देखो बे, आज हम तुम्हें प्रोवाइड करेंगे andlua injector का प्रोजेक्ट, बोले तो सोर्स कोड। और ये वाला प्रोजेक्ट हर एक गेम के लिए वर्किंग है, बोले तो तुम इस प्रोजेक्ट से अपना किसी भी गेम का injector बना सकते हो, चाहे तुम्हारा ff हो, ff मैक्स हो, चाहे बीजीएम हो। बीजीएम समझ जाओ कौन से गेम की हम बात कर रहे हैं, एक शब्द लगा देना आखिरी में बीजीएम और आगे वो गेम पूरा हो जाएगा उसका नाम, ठीक है। ये नाम समझ जाओ। और कोई सा भी दुनिया का कोई सा भी गेम हो उसका तुम injector बना सकते हो, बस तुम्हें वैल्यूज़ चाहिए, वैल्यूज़ इस प्रोजेक्ट के अंदर पुट करो एंड तुम्हारा injector वर्किंग करने लगेगा। और देखो इसका जो प्रोजेक्ट है इसका लिंक जो रहेगा उसको हम कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे, जाके डाउनलोड कर लेना। अगर देखो कमेंट बॉक्स में तुम्हें लिंक पिन किया हुआ नहीं मिलता है तो जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर लिंक तुम्हें हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली देखने को मिल जाएगी। तो चलो फिर हम तुम्हें इसको एडिट करना सिखा देते हैं, कैसे तुम अपने चैनल की लिंक डालोगे, कैसे अपना नाम एडिट करोगे, कैसे अपना लोगो लगाओगे, ये सब फलाना ढिमका जो भी रहता है। और उससे पहले हमको जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो कर डालो। So let's begin. तो देखो सबसे पहले तुम्हें इस वाली फाइल को डाउनलोड कर लेना है, A three premium project by DevelopEye Tutorials, ठीक है। इसको डाउनलोड कर लेना। अभी देखो ये वाला जो एप्लीकेशन हम यूज़ कर रहे हैं इसका नाम एम टी मैनेजर है। इसका वैसे तो ज़्यादा काम नहीं है इस वीडियो के अंदर, लेकिन तब भी अगर तुम्हें चाहिए तो डाउनलोड कर लेना, हम ये भी तुम्हें प्रोवाइड कर देंगे। अभी देखो इसको डाउनलोड कर लेने के बाद तुम्हें अपने उस वाले फोल्डर के अंदर आना है जहाँ पर तुमने इसको डाउनलोड कर रखा है, तो वो फोल्डर पता कर लेना है जहाँ पर तुम्हारा ये प्रोजेक्ट इसके अंदर रहेगा, ठीक है। तो मेरा ए पी के अल्ट्रा के अंदर ये प्रोजेक्ट रखा हुआ है। अब इसके बाद तुम्हें अपना andlua एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। अभी देखो इसको ओपन कर लेने के बाद तुम्हें यहाँ पे सबसे ऊपर देखो एक थ्री डॉट मिलेगा, देन थ्री डॉट पे आ जाओ। यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें आना है इंपोर्ट प्रोजेक्ट, एंड इस पे आ जाने के बाद यहाँ पे बैक करना है इधर साइड से, एंड यहाँ पे देखो बहुत सारा तुम्हारे डिवाइस का जो भी फोल्डर है वो यहाँ पे दिख जाएगा। अभी तुम्हें उस फोल्डर के अंदर चले जाना है जहाँ पे तुमने अपना डाउनलोड करके रखा होगा। तो हमारा ए पी के अल्ट्रा था तो हम इसके अंदर आएंगे, एंड यहाँ पे देखो A three premium project by DevelopEye Tutorials ये मिल जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करो, देन ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद ये जो प्रोजेक्ट है इस तरीके से इंपोर्ट हो जाएगा। अभी हम तुम्हें एक बार इसको प्ले करके दिखा देते हैं। अब देखो प्ले कर देने के बाद इस तरीके से इसका जो बोले तो इंटरफेस है इस तरीके से ओपन हो जाएगा, यूआई जो रहेगा इस तरीके से ओपन होगा। जब भी कोई यूज़र स्टार्ट पे क्लिक करेगा तो ऐसा देखो बैकग्राउंड कुछ एनिमेटेड हो, हो जाएगा, मतलब एनिमेटेड टाइप का ऐसा हो जाएगा, बढ़िया से दिखने लगेगा। एंड यहाँ पे ये लोगो आ जाएगा, ठीक है। लोगो पे जैसे ही क्लिक करेगा यूज़र तुम्हारा यहाँ पे ए थ्री प्रीमियम, अभी इसको भी एडिट करना बताएंगे कैसे इसको नाम को हटाना है, अपना नाम रखना है, अपने चैनल का नाम, अपनी माल जी एफ जो भी है, ठीक है, उसको बताएंगे कैसे। और यहाँ पे देखो इस तरीके से यहाँ पे जो भी इसका चीट रहेगा, जो भी तुम ऐड किए रहोगे वो सब यहाँ पे दिख जाएगा। एंड मिनी टू लिखा है, यहाँ देखो एक लिखा है मिनी टू, तो इसके ऊपर क्लिक करेगा अगर कोई यूज़र तो यहाँ पे उसको सेकंड मेन्यू दिख जाएगा, क्योंकि तुम्हारे injector के अंदर अंदर बोले तो अगर दस बीस या दस बीस हज़ार जो भी तुमने अपना फंक्शन डाल के रखा होगा तो उसके लिए मेन्यू वन मेन्यू टू दोनों देखने को मिल जाएगा। अभी जैसे ही यूज़र वापस से इसके ऊपर क्लिक करेगा लोगो के ऊपर विंडो हट जाएगी एंड स्टॉप पे क्लिक करेगा तो सब कुछ वापस से नॉर्मली हो जाएगा। एंड यहाँ पे क्लियर लॉक्स, रीसेट गेस्ट, जो भी तुम्हारा रीसेट गेस्ट का वो होता है ऑफसेट या सी उसको तुम सेट कर लेना। और उसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है कि injector के अंदर सीपीपी कैसे रन करें, injector के अंदर कॉन्फ़िग फाइल कैसे रन रन करें और injector के अंदर ओबीबी कैसे रन करें, ये सब के ऊपर हमने वीडियो ऑलरेडी बना दिया है। अभी हम सिर्फ तुम्हें प्रोजेक्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। और जैसे ही कोई यूज़र जो है लॉन्च गेम के ऊपर क्लिक करेगा तो यहाँ पे देखो दो ऑप्शन लिख करके आ जाएगा, normal F F, F F max. अभी हम बीजीएम वालों के लिए भी बताएंगे कि वो लोग कैसे इसको हटा करके अपने गेम का नाम डालेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अभी मान लो वो लोग बीजीएम के लिए injector बना रहे हैं तो उसका नाम लिखना पड़ेगा ना कि बीजीएम लाइट, जो भी समझ जाओ यार कौन सा गेम की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। अभी टेलीग्राम के ऊपर क्लिक करेगा जैसे यूज़र, वो पहुंच जाएगा तुम्हारे टेलीग्राम चैनल पे। अब इसको बैक करते हैं और बताते हैं कैसे इसको सबको एडिट करना है, अपने टेलीग्राम की लिंक कैसे डालना है, नाम गाँव फलाना ढिमका जो भी डालना है, ठीक है। तो उसको सब करने के लिए सबसे पहले देखो यहाँ पे हम अपने टेलीग्राम चैनल की लिंक लगाएंगे। तो उसको डालने के लिए आ जाना है तुम्हें यहाँ पे मेन डॉट लुआ के अंदर। मेन डॉट लुआ के अंदर आ जाने के बाद थोड़ा सा नीचे करते जाना है एंड यहाँ पे सबसे नीचे आ जाना है। सबसे नीचे आ जाने के बाद देखो यहाँ पे इस लाइन पे देखो लिखा हुआ है 224 लाइन पे देखो यहाँ पे 224 लाइन, अरे यार हाँ देखो 224 लाइन पे देखो यहाँ पे टेलीग्राम लिखा है, ठीक है। और टेलीग्राम पे ही ऐसे थोड़ा सा इधर करोगे तो देखो ये हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक लगी हुई है। इसको हटा करके तुम्हें अपने टेलीग्राम चैनल की लिंक यहाँ पे पेस्ट कर देना है। देखो इतना ऐसे सिलेक्ट कर लेना, सिर्फ इतना हटाओ और अपने टेलीग्राम चैनल की लिंक लेकर आओ, यहाँ पे लगा देना। तो जो यूज़र रहेगा वो टेलीग्राम पे क्लिक करेगा तो वो तुम्हारे टेलीग्राम पे रिडायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से टेलीग्राम रीसेट कर लेना अपना, मतलब टेलीग्राम का लिंक लगा देना, रीसेट कर देना जो भी। और अभी देखो आना है तुम्हें यहाँ पर, अगर उसका नाम जो हटाना है ना, यहाँ देखो नाम लिख करके आ रहा है ए थ्री, ये देखो यहाँ पे लिख करके आ रहा है ना ए थ्री प्रीमियम। तो इसको हटाने के लिए इधर साइड पहले बैक आना है। इसके लिए तुम्हें आ जाना है यहाँ पे फ्लोटिंग लुआ के अंदर। यहाँ देखो फ्लोटिंग ए एल वाई, ठीक है, फ्लोटिंग ए एल वाई के अंदर आना। अब यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आ जाने के बाद यहाँ पे देखो लिखा हुआ है इस वाली लाइन पे, लाइन नंबर 47 देखो यहाँ पे लिखा है ना, तो यहीं पे देखो लिखा है ए थ्री प्रीमियम। तो इसको तुम लोग अपना हटा करके अपना माल का नाम, बेवफा का नाम, जी एफ का नाम, जिसका भी नाम लिखना है उसको सब लिख देना, आधार कार्ड का नाम, जो भी तुम्हें जो भी नाम लिखना है, ठीक है, लिख देना, ठीक है। तो यहाँ पे हम बेवफा लिख देते हैं, ठीक है। तो ये लिख दिया हमने। अभी इसको लिख देने के बाद और कुछ देखते हैं क्या क्या एडिट करना है। पहले एक बार प्ले करके फिर से देखेंगे। तो यहाँ देखो हमारा नाम तो रीसेट हो चुका है एंड इसको सब रीसेट करने के लिए वो भी बताएंगे कैसे तुम्हें इन सब का नाम हटा करके, लेस रिक्वायल को हटा करके मान लो हेडशॉट लिखना है तो हेडशॉट लिख सकते हो, ये सब भी बताएंगे कैसे करना है, ठीक है। तो ये तो हमारा अभी हो चुका है, बेवफा लग चुका है नाम यहाँ पे। अभी इसको बैक करेंगे एंड वो जो लिखा था ना, मतलब लेस रिक्वायल और नो रिक्वायल जो भी था, उसको एडिट करने के लिए तुम्हें यहीं पर ऐसे नीचे आते जाना है। नीचे आ जाने के बाद अभी देखो यहाँ पे लिखा है फीचर वन, और फीचर वन के अंदर ही देखो लिखा हुआ है टेक्स्ट टेक्स्ट देखो लिखा है लेस रिक्वायल। यहाँ देखो टेक्स्ट में क्या लिखा है, लेस रिक्वायल। उसी तरीके से फीचर टू के अंदर स्मॉल क्रॉस एयर, इसको तुम लोग अपना टेक्स्ट जो रहेगा ना, आईडी मत चेंज कर देना, आईडी वही रहने देना, सिर्फ जो ये स्मॉल क्रॉस एयर लिखा है इसको अपना रीसेट कर लेना, मतलब अपना जो भी नाम डालना है, जो भी तुम्हारे फंक्शन का नेम होगा उसको लगा लेना। और लेस रिकॉयल को हटा करके जो भी तुम्हारा headshot, aim bot, aim lock जो भी है, ठीक है, उसको लगा लेना। इस तरीके से करते करते देखो फीचर चार पाँच छः सात, इसको तुम लोग अपने हिसाब से कर लेना। यहाँ देखो ब्लैक बॉडी लिखा है तो ब्लैक बॉडी की जगह पिंक बॉडी, पीली बॉडी, नीली बॉडी, जो भी तुम्हें लगाना है उसको लगा लेना, ठीक है।
और जो भी करना है इसको इस तरीके से फंक्शन को एडिट कर लेना। अभी फिर से एक बार प्ले करके देखते हैं और क्या क्या चीज़ हम लोग एडिट कर सकते हैं। हाँ देखो यहाँ पे सबसे नीचे लिखा है ए थ्री प्रीमियम वर्जन है one point six DevelopEye Tutorials. ये भी अगर तुम्हें हटाना है तो इसको हटाने के लिए तुम्हें आ जाना है यहाँ पे लेआउट ए एल वाई के अंदर। एंड इसके अंदर आ जाने के बाद अभी तुम्हें सबसे नीचे आ जाना है, ठीक है। सबसे नीचे आ जाने के बाद अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है A three premium version one point six, उसके बाद DevelopEye Tutorials. इसको हटा करके तुम लोग अपने चैनल का नाम, अपना जो भी गांव मोहल्ला का नाम जो भी लिखना है इसको तुम लोग अपने हिसाब से लिख लेना, ठीक है। ये कर देने के बाद अभी और क्या क्या एडिट कर सकते हैं वो भी हम फिर से प्ले करके देख लेते हैं। आप देखो इसमें दिख रहा है, हाँ मान लो ये टाइम डेट अगर हटाना है वो भी बता देते हैं कैसे हटाना है टाइम डेट को, ठीक है। इधर साइड आएंगे क्योंकि किसी किसी को टाइम डेट नहीं अच्छा लगता है यार injector के अंदर टाइम डेट, क्योंकि ऊपर दिख ही रहा है तो यूज़र अंदर से टाइम देखने के लिए थोड़ी आएगा, वो तो अपना फीचर को यूज़ करने आएगा ना, चीट को यूज़ करने आएगा, injector को यूज़ करने आएगा ना। तो देखो टाइम डेट को हटाने के लिए यहाँ पे देखो ये जो ए एस पी और ए एस पी वन लिखा है, देखो A S P A S P one, तो इसी के आगे तुम्हें यहाँ पे माइनस लगा देना है, डबल माइनस, ठीक है। तो देखो यहाँ पे डबल माइनस एक लग गया, ये लाइन बंद हो गई। उसी तरीके से सेकंड वाले में भी डबल माइनस लगा देना है। ये कर देने के बाद आप प्ले करोगे, प्ले कर देने के बाद तुम्हारे देखो यहाँ पे टाइम हट चुका है। और अगर तुम्हें इसमें टाइम की जगह अपना कुछ अपना गांव नाव लगाना है तो यहाँ देखो इसको करना, ठीक है। इसको एक बार ऐसा कॉपी कर लेना, पहले इसको कॉपी करना, फिर नीचे कर देना। नीचे कर देने के बाद अभी तुमने ये जो फिर से कॉपी किया था ना ए एस पी, तो इसको हटा देना है। इसमें देखो क्योंकि लिखा है ओ एस डेट, इसको हटा करके एंड ये जो सेकंड वाला है ना इस वाले में इतना ऐसे सिलेक्ट करो, इतना सिलेक्ट करके हटाओ एंड डबल ये लगा देना। ये वाला जो डॉट रहेगा ना इसको डबल बार लगा देना, मतलब दो ठो लगाना। एंड इन दोनों के बीच में ही जो भी तुम्हें लिखना हो, चलो हम फिर से बेवफा लिख देते हैं, बेवफा, ठीक है, चलो लिख देते हैं ये। और इसी तरीके से अगर तुम्हें जो टाइम था वो ऊपर वाला टाइम था और नीचे वाला डेट है, ठीक है, तो इसको कॉपी करेंगे, फिर से इसको भी नीचे पेस्ट करके एंड ये एस पी वन के ऊपर माइनस लगा देंगे, क्योंकि वो वाली लाइन किसकी थी, डेट की थी, डेट और टाइम की हमने बंद कर दिया है लाइन। अभी इसको फिर से ओ एस इतने से ऐसा सिलेक्ट करेंगे, इसको हटाएंगे एंड फिर से वही चीज़ कॉमा लगाएंगे, दो ठो कॉमा या सेमी कॉलन जो भी बोलते हैं, ठीक है। फिर से यहाँ पे चलो एक बार लिख देते हैं, फिर से वही बेवफा बी ई डब्ल्यू ए बेवफा वन लिख देते हैं, ताकि तुम्हें वहाँ पता लग जाए कि हाँ दोनों लगा हुआ है टेक्स्ट, ठीक है। अब प्ले करेंगे तो यहाँ देखो इस बार क्या लिख करके आ रहा है, बेवफा बेवफा वन दोनों, ठीक है। दोनों इस तरीके से तुम अपने चैनल का नाम, गांव, मोहल्ला इस तरीके से यहाँ पे एडिट कर सकते हो। अगर वो भी नहीं लगाना है तो इसी तरीके से जैसा हमने बताया आगे डबल माइनस लगा देना, दोनों में तुम्हारा टाइम डेट दोनों हाइड हो जाएगा, बिल्कुल नॉर्मली हो जाएगा, ठीक है। तो ये कर देने के बाद अभी फिर से प्ले करते हैं और क्या एडिट कर सकते हैं हम लोग। ये हो गया यहाँ पे, हाँ देखो लॉन्च गेम वाला फंक्शन बताते हैं अभी कैसे लॉन्च गेम के अंदर बीजीएम वाले क्या करेंगे कि उन लोग को अगर उन लोग में, क्योंकि ff का देखो सिर्फ दो वर्जन है, ff F M max, लेकिन बीजीएम के अंदर चार पाँच छः सात पता नहीं कितने वर्जन है, कोरिया वर्जन, लाइट वर्जन और पता नहीं क्या क्या, ठीक है, ग्लोबल वर्जन, ये सब हैं। तो नीचे आ जाना है उसके लिए। नीचे आ जाने के बाद अभी देखो यहाँ पे हमने सब कुछ पहले से ही कर दिया है बीजीएम वालों के लिए और F F F M max वालों के लिए, ठीक है। तो यहाँ देखो लिखा है for B G M, B G M नहीं, फॉर पी यू बी, आगे डॉट लगा है, समझ जाओ कौन सा गेम है, ठीक है, नहीं बता सकते हैं क्योंकि यार स्ट्राइक पड़ जाएगी, बहुत झमेला हो जाता है, ठीक है। तो देखो अगर तुम्हें देखो अगर तुम बीजीएम के यूज़र हो, मतलब पब के यूज़र हो, पब समझ जाओ कौन सा गेम है, ठीक है, पी यू बी फिर समझ जाओ, ठीक है। अरे यार ज़्यादा नहीं बोल सकते हम, ठीक है, गेम का नाम नहीं ले सकते हैं, ठीक है, इतना समझ जाओ। अभी देखो अगर तुम बीजीएम के लिए बना रहे हो तो तुम्हें एफ एफ मैक्स वाले को हाइड कर देना है, मतलब डिसेबल कर देना है। तो ये पूरी की पूरी लाइन डिसेबल करने के लिए तुम्हें देखो यहाँ पे ये जो मैक्स लिखा रहेगा ना, मैक्स के नीचे ऐसा एक बार नीचे कर देना है। इसको कर देने के बाद ये लगाना है, देखो जो जो हम टाइप करेंगे वही टाइप करना। एक बार डबल माइनस लगाना है, डबल माइनस लगा देने के बाद ये वाला स्लैश लगाना है, ये जो ये वाला मिलेगा ना, एक कॉमा रहता है, कॉमा नहीं ब्रैकेट रहता है, एक लगाना ये वाला ब्रैकेट, फिर से ये वाला ब्रैकेट लगा देना। इसको लगा देने के बाद फिर आना है तुम्हें सबसे लास्ट में, फिर से इसको नीचे कर देना है और उसी तरीके से जो उसका क्लोजिंग ब्रैकेट रहेगा तो उसके बाद तुम्हें दो बार क्लोजिंग ब्रैकेट लगा देना है, तो एक दो ये कर देने के बाद अभी देखो ये एफ एफ मैक्स की लाइन बंद हो चुकी है। एंड इसके बाद हम लोग ऑन कर लेते हैं अपना बी जी एम वाली लाइन को, ठीक है, मतलब बी जी एम वाले जो मेन्यू था उसको, तो उसको ऑन करने के लिए यहाँ देखो दो बार पहले से ही क्लोजिंग ब्रैकेट लगा है तो इसको हटाएंगे एंड इसको हटा देने के बाद ऊपर आएंगे एंड देखो यहाँ पे क्लोजिंग स्टार्टिंग ब्रैकेट लगा है ओपनिंग वाला, तो इसको हटा देंगे इतना पूरा, ठीक है। इतना हटा देने के बाद अभी देखो हमने पी यू बी वाले को, मतलब पब का जो गेम है, गेम समझ जाओ यार कौन सा गेम है, ठीक है। यहाँ देखो लाइट कोरिया वर्जन, अब तो इतना समझ ही गए होगे, उसके आगे हमने स्टार लगा दिया, ठीक है। तो हमने अभी इसको ऑन कर दिया है एंड इसको डिसेबल कर दिया है F F F M max को। अभी फिर से प्ले करेंगे, प्ले कर देने के बाद लॉन्च गेम करेंगे तो यहाँ पे देखो नीचे लिख करके मतलब जो था F F M M max वो हट गया है एंड यहाँ पे ग्लोबल कोरिया वियतनाम ताइवान ऐसे लिख करके आ गया है। अभी देखो इसका ज़रूर एक चीज़ का ध्यान रखना कि ये कर देने के बाद तुम्हारा गेम ओपन नहीं होगा, तुम जब तक यहाँ पे अपना पैकेज नेम नहीं सेट करोगे। तो यहाँ देखो पैकेज नेम लिखा है, तो इसके आगे देखो यहाँ पे क्या लिखा है, ग्लोबल कोरिया और वियतनाम और ताइवान। तो यहाँ पे ग्लोबल वाले के नीचे ग्लोबल का पैकेज नेम यहाँ पे लिखना है। यहाँ देखो इसका दिखा देते हैं एक बार, ये ग्लोबल है, ग्लोबल के आगे यहाँ पे ग्लोबल का पैकेज नेम दो बार लिखना है, ठीक है। यहाँ देखो दो दो बार पैकेज नेम का ऑप्शन दिया हुआ है, तो दो बार तुम्हें यहाँ पे ग्लोबल का डाल देना है, दो बार वियतनाम, ग्लो, दो बार लाइट का और दो बार आगे का जो भी है कौन सा था, हाँ ताइवान, तो दो बार इसको डाल देना। अगर ताइवान वर्जन नहीं है तुम्हारे पास तो जो भी तुम्हारा बीजीएम का जो भी वर्जन है इसको तुम लोग यहाँ पे नाम अपना रजिस्टर कर, कर, करके और उसका पैकेज नेम लगा देना। और सेम तरीके से इसी तरह यहाँ पे F F F M max का भी कर देना। यहाँ देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी लिखा है पैकेज नेम, पैकेज नेम, तो यहाँ पे नॉर्मल एफ एफ का पैकेज नेम डाल देना और इस वाले में दो बार एफ एफ मैक्स का पैकेज नेम डाल देना। तो जो भी गेम अवेलेबल रहेगा, जिस भी गेम का तुमने चीट बनाया होगा वो तुरंत ही एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। और उसका पैकेज नेम के साथ नाम भी रीसेट कर देना, जो भी जिस भी गेम का पैकेज नेम रहेगा वो नेम डाल देना। तो इस तरीके से इसको एडिट कर सकते हो। अभी वो बताते हैं कैसे बैकग्राउंड चेंज करना है। यहाँ देखो बैकग्राउंड में कुछ अलग ही सिस्टम लगा है। यहाँ पे देखो ये जो बैकग्राउंड है ना, ये इमेज, इमेज को चेंज करने के लिए वापस से आ जाते हैं। चलो एंड andlua के अंदर, हाँ andlua के अंदर आ जाने के बाद आना है स्टोरेज डायरेक्टरी, फिर आना है andlua के प्रोजेक्ट के अंदर, उसके बाद आ जाना है मतलब फोल्डर के अंदर, उसके बाद आना है प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। प्रोजेक्ट के अंदर आ जाने के बाद वो वाला प्रोजेक्ट तुम्हें देखने को मिल जाएगा जिसके अंदर तुम्हारा ये जो फाइल्स रहेगा। अभी देखो यहाँ पे एक बोले तो एक फ़ोटो मिलेगी B G dot P N G, ठीक है। तो इसी वाले फ़ोटो को रिप्लेस कर देना है। तो हम रिप्लेस चलो किससे करते हैं यार, ये एक इमेज पड़ी हुई है इसी में, यही आइकन जो, नहीं नहीं इसको नहीं, एक रुको हम इमेज उठा के ले आते हैं एक मिनट।
हाँ तो देखो हम इधर से एक इमेज कॉपी कर लेते हैं, चलो कोई सी भी ये वाली इमेज, चलो ये जो इमेज है इसको इधर साइड अपने ये जो प्रोजेक्ट था ना injector का प्रोजेक्ट, ये वाला है, ये जो injector का प्रोजेक्ट का जो फोल्डर था andlua फोल्डर के अंदर, उसके अंदर ही इसको बाहर ही ऐसा कॉपी कर देंगे, ठीक है। ये कॉपी हो गया। अभी ये जो B G dot P N G है, B D B G dot P N G को रीनेम करेंगे एंड रीनेम नहीं करना है, इसका सिर्फ नाम ऐसा कॉपी कर लो एंड पहले इसको डिलीट कर देना। यहाँ आप देखो पुराना वाला जो रहेगा उसको डिलीट करना एंड जो तुमना तुम्हारा मतलब न्यू वाला इमेज रहेगा उसको पूरा सिलेक्ट ऑल करना, ठीक है। ये जो डॉट जे पी जी लिखा है इसको भी सिलेक्ट कर लेना, सिलेक्ट ऑल करो, पूरा का पूरा हटा दो एंड तुमने जो B G dot P N G लगाया है उसको ऐसा पेस्ट करके ओके कर देना, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा, यहाँ पे B G dot P N G यहाँ पे बन चुका है। अभी इधर साइड वापस आएंगे, वापस आ जाने के बाद अब फिर से प्ले करेंगे तो यहाँ देखो हमारा जो बैकग्राउंड है वो चेंज हो चुका है। यहाँ पे बैकग्राउंड थोड़ा बढ़िया नहीं लग रहा है जो भी है, ठीक है। तुम अपने हिसाब से बैकग्राउंड सेट करके उसका जो काला पीला जो भी रहता है ना, मतलब कितना ब्लैक रहेगा कितना वाइट रहेगा, ये सब तुम अपने हिसाब से बैकग्राउंड को एडिट करना पहले किसी फ़ोटो एडिटिंग में, फिर ले आके इसमें पेस्ट कर देना, बढ़िया से सेट हो जाएगा, ठीक है। और इस तरीके से तुम और एडिट कर सकते हो। और देखो हाँ एक चीज़ और दिखाते हैं कि रीसेट गेस्ट एंड उसको क्लियर लॉक्स का फंक्शन कैसे लगाओगे। तो यहाँ पर देखो रीसेट गेस्ट का फंक्शन ऑन क्लिक लगा है, मतलब इसके नीचे ये जो इस जगह है ना, इस जगह पे तुम्हें अपना क्लियर लॉक का जो सीपीपी रहेगा, सीपीपी का जो रन का कोड रहता है ना, सीपीपी रनिंग का जो कोड रहेगा उसको ले आकर के जो भी तुम्हारे क्लियर लॉक की जो क्लियर लॉक समझ जाओ, ये ज़्यादातर ff के अंदर नहीं होता है ना, ff मैक्स के अंदर होता है, ज़्यादातर ये बीजीएम के अंदर ही होता है, वियतनाम ताइवान इन सब में होता है ना ग्लोबल वर्जन में, कि क्लियर लॉक करने से तुम्हारी आईडी कुछ बची रहती है, ज़्यादा बैन नहीं होती है। ये सबसे बीजीएम वालों के लिए है। अगर तुम लोग लगा रहे हो तो यहाँ पे अपने बीच जो क्लियर लॉक का जो फंक्शन है सीपीपी है उसको यहाँ पे रनिंग का कोड लगा देना। और रीसेट गेस्ट तो दोनों में ही होता है, F F, F M max और बीजीएम के अंदर भी होता है। तो रीसेट गेस्ट की सीपीपी ऑन करने का जो कोडिंग है जो रहता है साइड एम आर डी फिर ब्रैकेट के अंदर है सीपीपी स्लैश ऐसा रहता है ना, वो कोड यहाँ पे लगा देना। अगर तुम्हें नहीं आता है कैसे रन किया जाता है सीपीपी को injector के अंदर तो जाके वीडियो देख लो, हमने बना दिया है। और अगर तुम्हें सीपीपी के सीपीपी की जगह कॉन्फ़िग रन कराना है तो कॉन्फ़िग का भी वीडियो बना दिया है हमने, एंड ओबीबी रन करवाना है तो ओबीबी के ऊपर भी वीडियो हमने बना दिया है, तो जाओ जाके देख लेना। और ये प्रोजेक्ट इस तरीके से था, एक बार और हम प्ले करके देख लेते हैं और क्या क्या एडिट कर लेना है। तो यहाँ देखो फिर से आएंगे, इसके ऊपर आएंगे और हाँ देखो चलो इतना ही है। हाँ एक चीज़ और एडिट करना सिखा देते हैं। यहाँ देखो ये जो लोगो दिख करके आ रहा है ना, यहाँ देखो ये जो लोगो है ये वाला लोगो, तो इस लोगो के ऊपर अपना मतलब लोगो कैसे लगाएं। यहाँ देखो एक लड़की बनी हुई है, तो इसको हटा करके तुम लोग अपना कैसे लगाओगे, हाँ ये चीज़ भी बता देते हैं। तो उसके लिए इधर साइड आएंगे वापस से एंड उसी वाले फोल्डर के अंदर वापस आ जाएंगे जहाँ पे तुम्हारा andlua का जो प्रोजेक्ट था उस प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट के अंदर आएंगे। अभी देखो यहाँ पे एक आइकन डॉट पी एन जी रहेगा, ठीक है। तो यही आइकन डॉट पी एन जी को तुम्हें अपने न्यू इमेज से रिप्लेस कर देना है। जैसा कि चलो फिर से ले आ देते हैं किसी इमेज को, एक मिनट पॉज करेंगे हम।
हाँ तो देखो चलो इस बार हम इस वाले इमेज को चलो ले लेते हैं, ठीक है। इसको इधर साइड कॉपी करा लेंगे। कॉपी करवा लेने के बाद अभी इमेज ये जो आइकन डॉट पी एन जी है इसको इतना ऐसा सिलेक्ट करेंगे, पूरा नाम कॉपी करेंगे, लात मार के इसको फिर डिलीट कर देंगे। डिलीट कर देने के बाद ये वाली जो इमेज है इसको रिनेम करेंगे, इसका पूरा नाम सिलेक्ट और ऑल करेंगे, इसको हटाएंगे एंड हमारा जो नेम था उसको पेस्ट करेंगे जो कि आइकन डॉट पी एन जी था, देन ओके कर देंगे। ओके कर देने के बाद वापस आएंगे इधर साइड अपने प्रोजेक्ट में, देन प्ले करेंगे। प्ले कर देने के बाद स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे देखो हमारा ये जो आइकन था वो चेंज हो चुका है। इसकी जगह पे तुम अपना आइकन लगा सकते हो, अपने चैनल का नाम, अपना आइकन, जो भी आइकन तुम्हें लगाना है, फ़ोटो लगाना है, उसको तुम लोग इस तरीके से लगा लेना। एंड ये नाम भी रीसेट कर सकते हो, हमने बता दिया है कैसे बेवफा वगैरह लगाया जाएगा। और ये जो मीन्यू टू लिखा है, मीन्यू वन लिखा है, ये भी बता देते हैं चलो इसी बात पे। और यहाँ पे देखो, हाँ इसको लगाने के लिए तुम्हें आना है फ्लोटिंग ए एल वाई के अंदर। फ्लोटिंग ए एल वाई के अंदर आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे देखो एक देखने को मिल जाएगा मेन्यू। हाँ देखो ये रहा, देखो ये लिखा है ना टेक्स्ट ऑन, यहाँ पे इस वाली लाइन नंबर सेवेंटी फाइव पे देखो, लाइन नंबर सेवेंटी फोर पे, ठीक है, लाइन नंबर सेवेंटी फोर पे देखो लिखा है टेक्स्ट ऑन एंड ऑफ। तो ऑन के अंदर तुम्हें जैसे अगर तुम्हें मान लो मेन्यू वन के अंदर तुम्हारा सिर्फ antiban मेन्यू है जिसको ऑन करने से यूज़र की आईडी जो है वो बैन नहीं होगी, ये मान लो ये इतना पूरा antiban मेन्यू है, तो यहाँ पे तुम मेन्यू वन को हटा करके लिख सकते हो antiban फंक्शन से या antiban मेन्यू, ऐसे कुछ। चलो हम लिख देते हैं anti ban menu, M E N U, ठीक है, इसको लगा देते हैं। और ऑफ़ करने पे मतलब ऑफ़ का मतलब ये है कि जैसे ही कोई यूज़र मेन्यू टू के अंदर जाएगा तो यहाँ पे ये मान लो ये सारा मतलब जितना भी फीचर्स है ये बैन देने वाला फीचर्स है, इसको अगर यूज़र यूज़ करेगा मेन आईडी पे तो उसकी आईडी बैन हो जाएगी, ऐसा टाइप का कुछ तुमने फीचर लगा रखा है। तो इसको यहाँ पे चलो लिख देते हैं ban menu, ban M E N U, ठीक है, मेन्यू। इसके बाद तुम्हें इतना ही करने के बाद अभी फिर से आना है तुम्हें मेन डॉट लुआ के अंदर। इसके अंदर आ जाने के बाद अभी देखो यहाँ पे, यहाँ पे वन नाइन्टी सिक्स लाइन पे देखो क्या लिखा है, menu one set text menu two. Menu two का मतलब ये है कि इसको यहाँ पे कर देना है बैन मेन्यू, ठीक है, B A N ban M E N U, ठीक है। इसको कर देने के बाद अभी फिर से प्ले करेंगे। प्ले कर देने के बाद ये वाला आइकन तो नीचे कर देते हैं क्योंकि ये अब क्लोज नहीं होगा, पूरा एप्लीकेशन क्लोज करना पड़ेगा, ठीक है। इसको स्टार्ट करेंगे। अभी इधर साइड देखो ये आइकन आ चुका है नया वाला, अभी प्ले करेंगे तो यहाँ पे देखो यहाँ पे ये हमारा antiban मेन्यू दिख रहा है। अभी किसी यूज़र को अगर बैन मेन्यू चाहिए, मतलब जो जो मतलब फीचर्स बैन देगा वो वाला यूज़र अगर यूज़र को चाहिए वो वाला फंक्शंस, तो वो बैन मेन्यू के ऊपर क्लिक करेगा तो यहाँ पे उसके सामने ये ये वाला मतलब विंडो खुल के आ जाएगी। अगर antiban चाहिए तो antiban के ऊपर क्लिक करेगा तो उसके सामने ये मतलब आ जाएगी विंडो। तो इस तरीके से तुम अपना ये पूरा एडिट कर सकते हो। और कुछ अगर एडिट करने का होगा तो बता देना। एंड अगर देखो तुम्हें पुरानी वीडियो, पुरानी वाली मतलब वीडियो से अगर सीखना नहीं आ रहा है कैसे सी पी पी रन करें, कैसे कॉन्फ़िग रन करें, कैसे ओ बी बी रन करें, अगर समझ नहीं आ रहा है पुरानी वीडियोस को देख करके, तो एक बार कमेंट ज़रूर कर देना। हम एक न्यू वीडियो बना देंगे जिसके अंदर हम तुम्हें एक ही वीडियो के अंदर सी पी पी भी रन करना सिखा देंगे और उसी वीडियो के अंदर कॉन्फ़िग भी रन करना सिखाएंगे एंड उसी वीडियो के अंदर हम तुम्हें ओ बी बी फाइल को भी रन करना सिखवा देंगे, ठीक है। सब कुछ तुम लोग एक वीडियो के अंदर सीख लोगे। अगर तुम्हें वीडियो चाहिए तो कमेंट कर देना।
एंड देखो ये वाले प्रोजेक्ट को डाउनलोड करने के बाद जब तुम लोग यूज़ करोगे तो अगर तुम्हें प्रोजेक्ट बढ़िया लगे तो हमको आकर के टेलीग्राम पे मैसेज कर देना कि हाँ भाई आज वाला जो प्रोजेक्ट था वो एकदम बढ़िया था, ताकि हमको भी पता लग जाए कि हाँ मतलब प्रोजेक्ट का मतलब सीरीज़ बढ़ाना है तुम्हें और मतलब प्रोजेक्ट हमें मतलब और प्रोवाइड कर सकें हम बाद में मतलब और प्रोजेक्ट हम तुम्हें प्रोवाइड कर सकें, ऐसा समझ आएंगे हम, ठीक है। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि हमको एक बार मैसेज करके या कमेंट करके ही बता देना कि हाँ भाई ये वाला प्रोजेक्ट एकदम बढ़िया था, हमें और भी प्रोजेक्ट तुम प्रोवाइड करो इसी तरीके से। तो इस तरीके से तुम लोग ये वाले प्रोजेक्ट को डाउनलोड कर लेना। एंड डाउनलोड लिंक तुम्हें कमेंट बॉक्स में पिन किया वो मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर लो। एंड andlua का भी लिंक तुम्हें मिल जाएगा एप्लीकेशन का, जाके डाउनलोड कर लेना। और कोई और वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बता देना ज़रूर। तो चलो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर। तुम्हारा कोई भी अखंड प्राणी दोस्त हो तो उसको भी ये वीडियो शेयर कर दो ताकि वो भी ये सारा जुगाड़ बनाना सीख जाए। तो चलो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर एंड बाय।